अभी तक तो लोग खाने पीने की सामान ऑनलाइन मंगवा पर घर पर होम डिलीवरी करवाते थे और शॉपिंग करते थे जिसका होम डिलीवरी होता था। तो वहीं आपको बता दें कि Bihar वालों के लिए अच्छी और बड़ी खबर है, क्योंकि अगर अब आपको बालू खरीदनी है तो बालू भी आपको होम डिलीवरी पे मिल जाएगा। जी हाँ, Bihar में बालू के कारोबार को माफिया के चुंगल से मुक्त कराने के लिए नीतीश कुमार की सरकार ने कई कदम उठाए हैं। अवैध रूप से कारोबार करने वाले माफिया का सहयोग करने वाले पुलिस और प्रशासन के कई छोटे और बड़े अधिकारी जेल गए हैं। बड़े पैमाने पर छापेमारी भी की गई है। अब आम नागरिकों को वाजिब कीमत पर और आसानी से बालू उपलब्ध कराने के लिए पहल की गई है। डिप्टी सीएम सह खान एवं भूतत्व मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने बताया है कि बालू मित्र पोर्टल बनाया गया है, जिस पर ऑनलाइन बुकिंग करके बालू की होम डिलीवरी की सुविधा लोग ले सकते हैं। हालांकि सेवा शुरू होने में अभी दो महीना का वक्त लगेगा। घर बना रहे बालू की किल्लत झेल रहे लोगों के लिए अच्छी खबर है। अब बालू खरीदने के लिए उन्हें परेशान नहीं होना पड़ेगा। गिट्टी के साथ बालू सरकार अब उनके घर तक पहुंचाएगी और कीमत भी काफी वाजिब लगेगी, क्योंकि बिचौलियागिरी का कोई स्कोप नहीं होगा। Bihar सरकार के खान एवं भूतत्व मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने मीडिया से बातचीत में बताया है कि सरकार बालू मित्र नामक एक पोर्टल बना रही है, जिसके माध्यम से इच्छुक व्यक्ति घर बैठे बालू खरीद पाएंगे। उन्हें पोर्टल पर ऑनलाइन बुक करना होगा। Bihar state mining corporation limited द्वारा इच्छुक कंपनियों से निविदा आमंत्रित किए गए हैं। एजेंसी का चयन किया जाएगा, उसके बाद सेवा शुरू हो जाएगी। मंत्री ने कहा है कि इसमें लगभग दो महीने का समय लगेगा। मंत्री विजय सिन्हा ने कहा है कि बालू मित्र पोर्टल पर बालू घाट के सभी बंदोबस्ती धारी और लाइसेंसी विक्रेताओं की जानकारी अपलोड की जाएगी। जो निबंधित होंगे उन्हीं के द्वारा बालू या गिट्टी की बिक्री की जाएगी। खरीदार अपनी पसंद से विक्रेता से बालू भी खरीद करेंगे। बालू मित्र पोर्टल पर ग्राहकों को बालू की मात्रा, नाम और पता दर्ज करना होगा। एंट्री करने के बाद ओटीपी के माध्यम से खरीदार का सत्यापन कराया जाएगा और ओटीपी के उपयोग से बालू बुक हो जाएगी। मंत्री ने बताया है कि सरकार प्रदेश की जनता को अच्छे किस्म की बालू उचित कीमत पर उपलब्ध कराने के लिए तैयार है। इसे सुनिश्चित करने के लिए बालू मित्र पोर्टल बनाया जा रहा है, जिनका ऑपरेशन राज्य सरकार और Bihar state mining corporation limited के द्वारा किया जाएगा। मंत्री विजय सिन्हा ने कहा है कि बालू के उठाव और आपूर्ति के लिए ट्रांसपोर्ट एजेंसी का भी बालू मित्र पोर्टल पर निबंध रहेगा। जिस गाड़ी से लोगों के घर तक बालू भेजा जाएगा उसकी जीपीएस से मॉनिटरिंग कराई जाएगी। इसके साथ व्हील लोकेशन ट्रैकिंग सिस्टम से उसे गाड़ी पर नजर रखा जाएगा। इसमें धोखाधड़ी की संभावना बहुत कम है। फिर भी यह प्रावधान किया गया है कि अगर कोई ऑर्डर आपने बुक कर दिया है तो उसे कैंसिल भी किया जा सकता है।
भुगतान की गई राशि खाते के माध्यम से आप तक वापस पहुंच जाएगी। तो सब कुछ को डिजिटल के माध्यम से जोड़ा जा रहा है। अभी तक Bihar में बालू जो है वो ऑनलाइन नहीं मिलता था, लेकिन अब Bihar वालों के लिए अच्छी खबर है क्योंकि बालू मित्र पोर्टल के तहत अब घर बैठे लोगों को बालू की होम डिलीवरी की जाएगी। इसके साथ ही बहुत ज़्यादा दाम जो है वो बालू के लिए नहीं देना होगा, बहुत ही किफ़ायती दाम में बालू होम डिलीवरी सभी लोगों को मिल जाएगी। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें NBC 24 पर।